Good evening to all of you, welcome to EDUFLY JEE-NEET। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपका जेईई एग्जाम जो है कल से स्टार्ट है तो क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं वो मैं आपको आज बताऊंगा, ताकि कल के लिए आप प्रिपेयर हो सकें। तो पहली बात कि आप एडमिट कार्ड की एक प्रिंट आउट आपने निकाल लिया होगा, उसके साथ सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा, उसको आप उसमें जो, जो भी ऑप्शंस हैं उसमें भर लीजिए, भर, फिलअप कर लीजिए और उसमें सिग्नेचर जहाँ पे भी हो उसको पूरा कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद तीसरी चीज़ आते हैं कि एक कलर फोटोग्राफ्स चाहिए। कलर फोटोग्राफ्स ले लिया आपने, उसको भी रख लीजिए। एक 50 एम एल की सैनिटाइज़र की बॉटल, वो भी अपने साथ ले जानी है। और आपको वाटर बॉटल ले जानी है, एक ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल। और आपको पेन ले जानी है, दो पेन, ऐसी पेन जो कि ट्रांसपेरेंट हो, मतलब रिफिल दिखे, ऐसा नहीं कि उसमें कुछ सॉलिड चीज़ें हों, आपको ट्रांसपेरेंट पेन चाहिए। ठीक, मास्क हो गया, ग्लव्स हो गया, ये आप अपने सुरक्षा के हिसाब से, क्योंकि कोविड चल रहा है तो आप ये सारी चीज़ें, जिन बच्चों का एग्ज़ाम कल है, एक दिन पहले आज सारे बैग में ये सारी चीज़ें आप व्यवस्थित रख लीजिए, ठीक, ताकि आपको जो है, ये सब बाद, बाद में चीज़ें सोचना ना पड़े। ठीक, तो ये तो सारी चीज़ें आपको कैरी करनी है। फिर आते हैं जब आ, सेंटर पे, जहाँ पे भी आपका सेंटर असाइन हुआ है तो आप उसकी लोकेशन प्रॉपर एनालिसिस कर लीजिए कहाँ पे है। हो सके तो आज ही जा कर के वहाँ पे एक दिन पहले पहुँच जाइए सेंटर पे। अगर पॉसिबल नहीं, अगर आप सब चीज़ों से अच्छे से परिचित हैं तो आप टाइम से काफ़ी पहले निकलिए, क्योंकि अगर जिन बच्चों का मॉर्निंग शिफ्ट में है, जैसे 9 से 12 मॉर्निंग शिफ्ट में है, तो 8:30 को गेट जो है वो क्लोज हो जाएगा। इसके बाद अगर आप लेट पहुंचते हैं, 10 मिनट 5 मिनट लेट भी पहुंचते हैं, तो आपके लिए वो अलाउ नहीं करेंगे। जैसे जिन बच्चों का 3 टू 6 एग्जाम है तो 2:30 के पहले इवन 2 बजे ही पहुंच जाइए सेंटर पे। जो भी इंस्ट्रक्शन आपको इस तरीके से आधे घंटे एक घंटे पहले ही सेंटर पे पहुंच जाना है। ठीक, तो ये तो रही पहुंचने की बात। अब अगर आप निकल रहे हैं सेंटर के लिए तो आपको क्या-क्या चीज़ें पहन के जानी है, ड्रेस कोड क्या होगा, उसके लिए आप फॉर्मल शर्ट पैंट पहन के जाइए। ठीक, आ, मोटी सोल वाला कोई जू, जूता या आ, स्लीपर ऐसा मोटी सोल वाला ना पहनिए, कोई कपड़ा ऐसे मोटा कपड़ा ना पहने जिसमें बटन बड़ी बड़ी हो। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान में रखेंगे। जो बच्चे रिलीजियस हैं, जैसे मान लीजिए कि कुछ जो रिलीजियस को मानते हैं तो हो सकता है उनका क्लोथ उस हिसाब से हो, तो वो थोड़ा पहले जाएं ताकि उनकी प्रॉपर चेकिंग जो है हो सके और उनको अलाउ किया जा सके। तो ये तो रही कपड़े और ड्रेस कोड की बात। फिर आप सुबह जल्दी से तैयार हो जाइए, जितने भी बजे, जैसे आपका जहाँ पे भी सेंटर असाइन हुआ हो, एक घंटे मार्जिन लेके चलिए, एक एक से डेढ़ घंटे मार्जिन लेके चलिए आप। फिर वहाँ पे पहुँचिए, वहाँ पे प्रॉपर आपको नॉर्म्स मिलेगा, सोशल डिस्टेंसिंग, ऐसा नहीं कि एग्जाम एग्जामिनेशन सेंटर के बाहर कोई नोटिस नहीं रहेगा कि आपका ये लैब है या यहाँ पे आपका ये सिस्टम असाइन है। आपको प्रॉपर गाइडलाइंस जो है वहाँ पे देखने को मिलेंगी। प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स जो है जो है इसके बाद आपको वहाँ पे सैनिटाइज किया जाएगा। आपको वहाँ पे जितने भी कंप्यूटर या फिर जो ग्रिलिंग्स होगी, स्टेयर्स होगी, वो प्रॉपर पूरा डोर होगा, सब सैनिटाइज आपको मिलेगा। तो आप उस बस नॉर्म्स को फॉलो करिए जैसे वो लोग इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। ऑलराइट, फिर आप पहुंच गए सेंटर पे। सेंटर पे आराम से आपको कोई इसके अलावा कोई चीज़ कैरी नहीं करनी है। जैसे ऐसे नहीं कि आप आ, आ, कोई ऐसा मेटल की चीज़ें ना पहने, जैसे रिंग हो गई या ब्रेसलेट हो गया या कोई ऐसे गहने कुछ ऐसे मत पहन के जाइए। सिंपल एकदम सोबर तरीके से जाइए एकदम सिर्फ। इसके बाद आ, और जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट कुछ नहीं ले जाना है, मोबाइल फ़ोन्स नहीं अलाउड है, तो ये ये सारी चीज़ें नहीं ले जानी हैं, ठीक। अब एग्जामिनेशन में पहुंच गए, आपकी प्रॉपर चेकिंग होगी। वहाँ पे चेकिंग में आपको जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है उसमें पूरा थंब इम्प्रेशन लगवाया जाएगा, उसमें एडमिट कार्ड पे और उसकी प्रॉपर चेकिंग होने के बाद, ठीक, तो आपको एक सिस्टम पे असाइन किया जाएगा। वहाँ पे आपको सिक्स पेज का एक जो है रफ वर्क के लिए ए फोर साइज की सीट मिलेगी, ठीक। उसी पे ही आपको ऊपर उसमें ब्लैंक पेज स्पेस होगा जहां आपको रोल नंबर, अपना नाम जो भी हो, नाम नहीं लिखना होगा, रोल नंबर और जो भी है इंफॉर्मेशन वो वहाँ पे लिखनी पड़ेगी और आप उस पर रफ करेंगे। फाइनली उसको जो आप जिस पे रफ किए हो वो वहीं पे सबमिट करके आना है। ऑलराइट, फिर और चीज़ों का ध्यान में एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात, जो एडमिट कार्ड आपका है, जो फोटो कलर फोटोग्राफ्स आप उस पर चिपकाएंगे उसके, वो आपको वहीं पे एक ड्रॉप बॉक्स बना होगा, उसी में ही डाल डाल देना है। अगर ये याद रखिए, उसी में ही डाल के आना, अदरवाइज आपका जो इवेल्युएशन है वो नहीं होगा। ये बात याद रखिए, एडमिट कार्ड फाइनली उन्हीं को सबमिट करके आना है, उसी ड्रॉप बॉक्स में डाल के ही आना है, ठीक। तो इतनी बातों का याद याद करके, मतलब जो जो चीज़ें बताया हूँ प्रॉपर सीक्वेंस में, उन सब चीज़ों को फॉलो करते हुए ऐसी कोई चीज़ें वहाँ पे ना करें, क्योंकि कोविड का टाइम है। अगर आप वायलेशन रूल्स का वायलेशन करेंगे तो हो सकता है कि वो स्ट्रिक्ट एक्शन लें, ठीक। जो बच्चे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो अपना वैलिड जो है आईडी प्रूफ जो होता है उनका उसका वो ले जाएंगे। आप सभी बच्चे मैंडेटरी है, क्या क्या ले जाना है, एडमिट कार्ड हो गया आपका, एक valid ID proof, valid ID proof में मतलब जैसे आधार कार्ड हो गया, डीएल हो गया, या राशन कार्ड हो गया, या आपका वोटर आईडी हो गया, वो वैलिड होना चाहिए, उसका ओरिजिनल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसकी जेरोक्स कॉपी वो वैलिड नहीं है, ठीक। कलर फोटोग्राफ्स हो गई, ठीक, आपका वाटर बॉटल हो गई, जो मैंडेटरी है, ये सब आज ही रख लें सभी बच्चे, ठीक। और आप एक पेन दो पेन अपने हिसाब से उसको रख लीजिए, ठीक। जो बच्चे बी आर्क देना चाह रहे हैं तो वो अपना कलर का उनका जो ड्राइंग बॉक्स होता है वो सब सारी चीज़ें लेके जाएंगे, ठीक। बाकी जो बीटेक के लिए अप्लाई किए हैं उनको ये सब ड्राइंग बॉक्स और ये सब नहीं लेके जाना है, उनको प्रॉपर जो जो चीज़ें बताई जा गई हैं वही चीज़ें लेके जाएं। और समय से याद रखें, कई बच्चे जो है अगर आप 10 मिनट भी लेट हुए ना तो वो मतलब अलाउ नहीं करेंगे किसी भी कीमत पे, तो वो बात याद रखिएगा, ठीक। आप अच्छे से एग्ज़ाम परफॉर्म करिए, वहाँ पे कूल काम तरीके से रहिए, प्रॉपर पूरी टीम लगी है उस वो अपना एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है एनटीए, तो उसमें कहीं कोई खामियां नहीं है, आपको प्रॉपर गाइडलाइंस वहाँ पे मिलेंगी, सब चीज़ें आपको अच्छे से वेल अरेंज मैनर में मिलेंगी और आप एकदम कूल और काम तरीके से एग्ज़ाम को परफॉर्म करना है, अच्छे से एग्ज़ाम को देना है, क्योंकि दो साल आपने मेहनत किया है इस एग्ज़ाम के लिए, आपने दो साल पूरे दिए हैं। मुझे उम्मीद है जिस हिसाब से आप लोग इतनी मेहनत किए हैं उसका ज़रूर एक अच्छा आउटपुट आएगा। मैं इसी उम्मीद के साथ जो बच्चे इस चैनल पे नए हैं, जो नए व्यूअर्स हैं, प्लीज़ चैनल को सपोर्ट भी करेंगे। और कल हम, मेरी पूरी टीम जो है आपको प्रॉपर जेईई मेंस का एनालिसिस लेके आएगी, पूरा पेपर का। फिजिक्स मैं खुद Shiv Prakash Dubey, BTech MTech from IIT Roorkee, मैं खुद जो है आ, पूरी चीज़ें, पूरी फिजिक्स का डिस्कशन करने वाला हूँ। राहुल सर भी केमिस्ट्री का पूरा ले आएंगे, तो उसके लिए आप पेपर पहले दे के आएँ। जो भी पेपर दे के आने के बाद जो भी चीज़ें हैं पूरा हम लोग एनालिसिस करेंगे, तो आप उसमें ज़रूर प्रेजेंट रहिए, ठीक। हम उम्मीद करेंगे कि आप लोगों का जो इस तरीके से आपने प्यार दिया है पिछले छः महीनों में चैनल पे जो ग्रोथ है, तो आप ऐसे ही बनाए रखिए और चीज़ें आगे बढ़ाइए। हम हमेशा ये निस्वार्थ भाव से हम आपका ज़रूर हेल्प करते रहेंगे। और ये कंटिन्यूअस जो बच्चे जो जिनका एग्ज़ाम कल है वो इस बात को तरीके से जो जो इंस्ट्रक्शन बताए गए हैं उसी को ही फॉलो करेंगे। जो जिन बच्चों का अभी ट्वेंटी सिक्स को है वो अपनी स्मूथ तरीके से पढ़ाई करते रहें, लगे रहें। एग्ज़ाम के एक दिन पहले आज जिनका कल एग्ज़ाम है आज भरपूर नींद लें, अच्छे से सोएं, सेंटर प्रॉपर एक घंटे पहले पहुँचें, जो जो चीज़ें बताई गई उसको अच्छे से करेंगे, ये मेरा विश्वास है। और मैं भगवान से यही प्रार्थना करूंगा कि आपका रिजल्ट बहुत अच्छा हो, आपने जितनी मेहनत प्लेस किया हो उसका एक फ्रूटफुल जो है आपको रिजल्ट ज़रूर मिले। तो wish you all the best. Thank you JEE, wish you all the best to all the aspirants. Thank you.